हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Uttar Pradesh university of medical science CPPNET entrance exam most important question. Video को अंत तक देखते रहें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कि लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलते रहें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर प्रकाश की किरण मुड़ जाती है, किरण को मुड़ने को कहा जाता है। जो किरण मुड़ जाती है उसके मुड़ने को क्या कहा जाता है? ऑप्शन नंबर एक व्यतिकरण, नंबर दो ऑप्शन वर्ण विक्षेपण, नंबर थर्ड ऑप्शन अपवर्तन और नंबर फोर्थ ऑप्शन परावर्तन। तो आपको बताना है कि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जब प्रकाश किरण जाती है तो मुड़ जाती है, इस घटना को क्या कहा जाता है? आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। तो इसका जो सही आंसर रहने वाला है वो ऑप्शन नंबर थर्ड रहने वाला है, यानी इस घटना को अपवर्तन कहते हैं। प्रकाश की किरण जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने अवलंब से मुड़ जाती है, किरण के मुड़ने की इस घटना को अपवर्तन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड की अगर बात करें तो क्रांतिक कोण सघन माध्यम में वह आपतन कोण है जिसके संगत विरल माध्यम में अपवर्तन कोण होता है। आपको बताना है कि क्रांतिक कोण सघन माध्यम में वह आपतन कोण है जिसके संगत विरल माध्यम में अपवर्तन कोण होता है। ऑप्शन नंबर एक जीरो अंश, ऑप्शन नंबर सेकंड सत्तावन अंश और ऑप्शन नंबर थर्ड नाइन्टी अंश और आपको बताना है ऑप्शन नंबर डी एक सौ अस्सी अंश। आपको बताना है कि कितने डिग्री तक अपवर्तन कोण होता है। क्रांतिक कोण सघन माध्यम में वह अपवर्तन कोण है जिसके संगत विरल माध्यम में अपवर्तन कोण होता है। आपको इसका सही ऑप्शन बताना है। तो जो ऑप्शन नंबर सी रहने वाला है उसका सही इसका आंसर 90 डिग्री होता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करें तो तारों के टिमटिमाने का कारण है। आपको बताना है कि तारों के टिमटिमाने का क्या कारण होता है। ऑप्शन नंबर एक प्रकाश का अपवर्तन, ऑप्शन नंबर सेकंड प्रकाश का विवर्तन, ऑप्शन नंबर सी प्रकाश का व्यतिकरण और ऑप्शन नंबर डी प्रकाश का परावर्तन। आपको बताना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तारों के टिमटिमाने का क्या कारण होता है। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि कितने क्वेश्चन आपके सही हैं जो आपको ऑलरेडी पता है। तो इसका जो सही आंसर रहने वाला है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसका सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए रहने वाला है, तारों के टिमटिमाने के कारण प्रकाश का अपवर्तन होता है।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करें तो दो उत्तल लेंस परस्पर संपर्क में रखे हैं, समतुल्य लेंस होगा। आपको बताना है कि अगर दो उत्तल लेंस परस्पर संपर्क में रखे जाते हैं तो उन दोनों को मिला के जो एक लेंस बनता है वो क्या लेंस होगा। नंबर ए ऑप्शन उत्तल लेंस, नंबर बी ऑप्शन अवतल लेंस, नंबर सी ऑप्शन समतलावतल और नंबर फोर्थ ऑप्शन बेलनाकार। आपको बताना है कि दो उत्तल लेंस परस्पर संपर्क में रखे हैं तो उसका जो समतुल्य लेंस होगा वो क्या रहने वाला होगा। तो इसका जो सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए उत्तल लेंस। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की अगर बात करें तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए क्रांतिक कोण अधिकतम होगा जबकि किरण जाती है। आपको बताना है कि किरण कहाँ से कहाँ जाती है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए क्रांतिक कोण अधिकतम होगा। ऑप्शन नंबर ए कांच से पानी में, ऑप्शन नंबर बी कांच से वायु में, ऑप्शन नंबर सी कांच से हीरे से वायु में और ऑप्शन नंबर डी पानी से वायु में। आपको बताना है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए क्रांतिक कोण अधिकतम हो, होगा जब किरण जाती है। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि इसका सही आंसर क्या रहने वाला है। तो इसका जो सही आंसर रहने वाला है वो ऑप्शन नंबर ए, कांच से जब पानी में किरण जाती है तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए क्रांतिक कोण अधिकतम होता है। क्वेश्चन नंबर के नेक्स्ट की बात करें तो तालाब की तली कुछ उठी हुई प्रतीत होती है। तालाब की तली कुछ उठी हुई प्रतीत होती है, इसका क्या कारण होता है? नंबर ए ऑप्शन प्रकाश का व्यतिकरण, नंबर बी ऑप्शन प्रकाश का परावर्तन, नंबर सी ऑप्शन प्रकाश का अपवर्तन और नंबर डी ऑप्शन प्रकाश का विवर्तन। तालाब की तली कुछ उठी हुई प्रतीत होती है, जैसा आपने गौर भी किया होता है जो स्टूडेंट विलेज से बिलोंग करते हैं। तो इसका जो सही आंसर रहने वाला है वो प्रकाश का अपवर्तन होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी प्रकाश का अपवर्तन इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट अगर बात करें तो जब एक वर्णी प्रकाश निर्वात से किसी पदार्थिक माध्यम में जाता है तो प्रकाश पुंज का कौन सा अभिलक्षण गुण नहीं बदलता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार Cpnet एग्जाम में आया है। जब एक वर्णी प्रकाश निर्वात में किसी पदार्थिक माध्यम में जाता है तो प्रकाश पुंज का कौन सा अभिलक्षण गुण नहीं बदलता है? नंबर एक वेग, नंबर दो तीव्रता, नंबर तीन तरंगदैर्घ्य, नंबर डी आवृत्ति। आपको बताना है कि कौन सा अभिलक्षण नहीं बदलता है जब एक वर्णी प्रकाश निर्वात से किसी पदार्थिक माध्यम में जाता है। तो इसका जो सही आंसर रहने वाला है, बहुत सारे स्टूडेंट को पता भी होगा और होना भी चाहिए, इसका जो डी ऑप्शन है फ्रीक्वेंसी, इसका सही ऑप्शन यानी आवृत्ति। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट अगर बात करें तो परावर्तन के नियम किस प्रकार की सतह के लिए लागू होते हैं? तो इसका जो सही आंसर रहने वाला है वो ऑप्शन नंबर सी रहने वाला है, यानी परावर्तन के नियम सभी प्रकार की सतह के लिए लागू होते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट अगर बात करें तो किस कारण वायु का बुलबुला पानी के अंदर चमकीला दिखाई देता है? ऑप्शन नंबर ए परावर्तन के, ऑप्शन नंबर बी पूर्ण आंतरिक परावर्तन के, ऑप्शन नंबर सी अपवर्तन के और ऑप्शन नंबर डी विवर्तन के। तो आपको बताना है किस कारण वायु का बुलबुला पानी के अंदर चमकीला दिखाई देता है। तो इसका जो सही आंसर रहने वाला है वो ऑप्शन नंबर बी रहने वाला है, यानी पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण ही वायु का बुलबुला पानी के अंदर चमकीला दिखाई देता है। ये थे फिजिक्स के लाइट पोर्शन से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। ऐसे ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके पास बहुत जल्द काफ़ी सारे वीडियो आ जाएंगे, जिससे कि आपको Cpnet एग्जाम में हेल्प मिल सके। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए और कमेंट करके बताइए कि आपके कितने क्वेश्चन आपको ऑलरेडी पता थे। Thanks for watching and subscribe my channel.